अस्सलाम वालेकुम। आज का मेरा टॉपिक है कि हम ज़हनी तौर पे किस ज़माने में रह रहे हैं, past में हैं, future में हैं या present में। हमारे लिए सबसे बेस्ट जो मेंटल हेल्थ के लिए बेहतरीन है वो present लम्हे में रहना है। तो हमें कैसे पता चले कि हम present moment में रह रहे हैं? और पावर ऑफ द मोमेंट, इस पे काफ़ी बुक्स भी हैं और इसकी बहुत ज़्यादा जो है ना वैल्यू है, क्योंकि इसका तो रिज़ल्ट भी बड़ा अच्छा आता है कि आप जो है ना present मोमेंट में रहें। तो present मोमेंट में रह, रहें रहते हैं तो कैसे पता चलेगा, उसके क्या साइन होंगे? तो हमारी सोच से हमें पता चलेगा कि हम इस वक्त कौन से मोमेंट में हैं। तो जब हमें पता चल जाए तो हमें फिर किस तरीके से हम present मोमेंट में रहें और उस मोमेंट की पावर को एंजॉय करें। तो present में जब हम हमारी थिंकिंग past की होंगी तो हमारे अंदर क्या क्या फीलिंग्स चल रही होंगी और क्या क्या थॉट्स होंगी और क्या क्या बिहेवियर होंगे। तो जो past की होती हैं उसमें ज़्यादातर गिल्ट होते हैं, शेम होती हैं और फीलिंग ऑफ सैड और फीलिंग ऑफ डिप्रेस्ड होती हैं और past के इवेंट्स पे रिग्रेट्स होते हैं और past के इवेंट जो होते हैं वो बार बार flashback हो रहे होते हैं दिमाग में। जो माजी में कोई ऐसी बात हुई हो तो वही दिमाग बार बार उसको दोहरा रहा है, उसके ऊपर ओवर थिंकिंग कर रहा है, उसके ऊपर ऐसे क्यों हुआ था, ऐसे हो जाता तो बेहतर था, फ़लाँ ने ऐसे क्यों किया, इस सिचुएशन में ऐसे कर लेता तो ऐसे बेहतर था। ये सब जो हमारी थिंकिंग है ये इसका मतलब है कि हम अभी past मोमेंट में ही लिव कर रहे हैं, हम माजी में ही सर्वाइव कर रहे हैं। तो इन जब हमें ये पता चले तो हमें अपनी अपने माइंड को फ़ौरन ये बात कह के present मोमेंट की तरफ लेके आना चाहिए कि नहीं, ये तो मैं past का माजी के बारे में सोच रहा हूँ, मैंने अब उसमें से कोई चीज़ मैं नहीं ले सकता। सिर्फ एक चीज़ हम माजी से ले सकते हैं कि हम उसमें से पॉजिटिविटी निकाल लें तो हम उसमें से सबक ले लें, वरना हमें बार बार जो है ना माजी में नहीं सोचना चाहिए और ना ही माजी में जाना चाहिए। तो present में रहने के जो फीलिंग्स हैं, जो थिंकिंग है वो क्या है? Present में जो थिंकिंग है तो वो क्लैरिटी होगी, उसमें डाउट्स नहीं होते, उसमें क्लियर होता है हर चीज़ जो present में हो रहा होता है, जो उसकी कंट्रोल में present में चीज़ें आपके अप्रोच में होती हैं, जो आप कर सकते हैं, आपको जो आपके कंट्रोल में आप वो करते हैं।
उसमें क्लैरिटी होगी। दूसरा, जो सिचुएशन जैसी आई है वो एक्सेप्ट करनी। अब कोई भी हालात हैं, खुशी वाले हालात बने हुए हैं, गमी वाली सिचुएशन है, उसको एक्सेप्ट करना है। तो जब एक्सेप्ट कर लेंगे तो उसमें आप जो है ना, आपके लिए मुश्किल नहीं होगी। सिचुएशन जब आती है तो उस वक्त हम past में चले जाते हैं, past के वाक़ये साथ जोड़ देते हैं, वो अटैच हो जाते हैं, वो एंकर हो रहे होते हैं। उसी के साथ ही future के जो unknown fears अटैच हो जाते हैं, जिस वजह से वो present में क्लियरेंस नहीं होती और acceptance नहीं होती। तो जब हम present moment में रहेंगे और उस सिचुएशन में रहेंगे तो ये सारा क्लियर रहेगा और जॉय ऑफ बीइंग होंगे, जैसे भी हैं, जिन हालात में हैं, और अपने आप के साथ फिर बंदा इंजॉय करता और उसको एक्सेप्ट करता और उसमें पुरसकून रहता है और उसको उस सिचुएशन को, उन हालात को वो ओवरकम कर लेता है। और अंडरस्टैंडिंग होगी। जब आप present में रहेंगे तो अंडरस्टैंडिंग है, कोई भी सिचुएशन है, कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी गम है, खुशी है, सबकी फिर अंडरस्टैंडिंग रहेगी कि मैंने अभी क्या करना है और क्या किस तरीके से मैंने इस हालात को काबू पाना है और इस लम्हे को किस तरीके से मैंने जो है ना ओवरकम करना और टाइम पास करना इस इस लम्हे को। जब इन सारी सिचुएशन में acceptance भी होगी, क्लियरिटी भी होगी, जॉय भी होगा, तो फिर इनर पीस आ जाएगा, क्योंकि इंसान उसमें मुतमईन रहेगा। जो कुछ भी उसके साथ हो रहा है, जैसा भी हो रहा है, तो वो उसको उन्हीं हालात के तहत और अपने जो उसके सर्कमस्टांसेस हैं, जो उसके पास अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, वो उसके नॉलेज के रिसोर्सेज हैं, इकोनॉमिकल रिसोर्सेज हैं, जो उसके सोशल रिसोर्सेज हैं, इन रिसोर्सेज में रह के जितनी उसकी कैपेबिलिटी है वो उतना करेगा। तो उसके बाद वो उसको इनर पीस होगा कि मुझसे जितना हो सका और जो मैं कर सकता हूँ मैंने किया। तो उसमें फिर कोई डाउट्स और ना future के unknown fears होंगे और ना ही past के कोई रिग्रेट्स होंगे। और फिर उस ग्रेटिट्यूड उसके अंदर होगा। जब कभी फीलिंग्स ग्रेटिट्यूड्स की होंगी और अपने अंदर वो ग्रेटिट्यूड्स पैदा भी करेगा तो present लम्हा है, उसमें वो अल्लाह ताला ने जो भी दिया, जो भी हालात दिए, जो जिस तरह के भी उसके साथ मामले हुए, उसमें वो अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार होगा और उन लोगों का भी शुक्रगुज़ार होगा जो उसकी लाइफ में लोग हैं, जो उसकी नियामतें हैं, उन सब का वो ग्रेटिट्यूड जब करेगा तो वो present लम्हे में होगा। तो शुक्रगुज़ार होना, दूसरे लोगों को शुक्र, लोगों का शुक्रिया अदा करना और अपने इर्द गिर्द जो चीज़ें हैं, जिस जिसने अपने साथ अच्छाई की उसको थैंकफुल होना उसका, तो ये ग्रेटिट्यूड और present moment के ही साइन है। तो ये जब आप present moment में आ जाएं तो लाइफ बहुत आसान हो जाती है। फिर तो मेंटल हेल्थ बहुत इम्प्रूव होती है और मेंटल हेल्थ इम्प्रूव होती है तो अल्टीमेटली फिज़िकल हेल्थ इम्प्रूव होती है। तो future क्या है, जब हमारी थिंकिंग future के बारे में होती है तो उसमें हमारी क्या थिंकिंग होती है, उसमें फियर ऑफ अननोन होता है। कोई भी जैसे वाक़या हुआ है तो उसमें फ़ौरन से present का तो उसमें कम ही चीज़ सामने आती है। दिमाग सबसे पहले जो ये दिमाग की टेंडेंसी है, सबसे पहले past का वाक़या लेगा कि इस, ये मेरा एक्सपीरियंस पहले भी था, उसमें भी ये हुआ था, उसमें से भी नेगेटिव ढूंढ के ले आएगा कि उसका रिज़ल्ट भी नेगेटिव आया था, ये मेरे साथ हुआ था, मैं फ़ेल हुआ था या फिर मेरे साथ गलत हुआ था, तो अब जो है ना, अब मैं अभी कुछ भी नहीं कर सकता और मेरा future में भी जो है ना कुछ नहीं होगा, तो मेरा future भी ऐसे ही जाएगा। तो ये फियर ऑफ अननोन, वो ये सारी चीज़ें जो हैं इन आग future के भी और past की भी, इनको हटा के तो present में लिव करना है। Worrying about what will happen next के लिए कि अभी पता नहीं क्या होगा, कैसे होगा, फिर फील एंक्शियस फीलिंग्स होंगी कि कैसे होगा future के बारे में, फिर ओवर थिंकिंग होंगी कि व्हाट और इफ़ के लिए क्या होगा, अगर ऐसे हो गया तो फिर क्या क्या होगा, अगर ऐसे हो गया तो कैसे होगा, यही सारे दिमाग में ये फीलिंग्स चल रही होंगी। और थिंकिंग, जैसे मैंने पहले बताया कि वर्स की थिंकिंग आएंगी कि अब तो past का भी सारा एक्सपीरियंस साथ जुड़ गया कि पहले भी ऐसे हुआ था, और future के लिए भी जो है ना वो प्रिडिक्शन दिमाग दे देगा कि अब future में भी जो है ना सिनेरियो सारे वर्स होंगे। तो अब हमें किस तरीके से present में रहे, तो present में रहने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि जब भी कोई बात भी, कोई थाट हमारे जहन में आती है तो उसमें सबसे पहले सोचें कि मेरी अभी, मैं अभी किस लम्हे में लिव कर रही हूँ, मैं अभी कहाँ पे हूँ, ये मेरी past की बात है, past में तो मेरा कोई कंट्रोल नहीं है, future में मेरा कोई कंट्रोल नहीं है, मेरा अभी जो present है तो मैंने अगर कोई परफॉर्मेंस करनी है, अभी मैंने कोई अच्छा आ, काम करना है या मैंने जो भी मेरी अप्रोच में है तो वो मेरे present में है, future में तो मेरे अभी कंट्रोल में नहीं है, तो मैं future के बारे में क्यों सोचूं। तो शुरू शुरू में तो दिमाग जो है ना ऐसी चीज़ों को एकदम से नहीं सीखता। कोई भी चीज़ जो हमने हैबिट बनानी है तो रेपिटेशन है। तो अगर हम हर दिन अपने आप को, अपनी थॉट्स को ख़ुद चैलेंज करें कि ये मैं अभी कहाँ, किसके बारे में, अभी तो ये मेरा past है, ये past का सिनेरियो था, इसको तो मैंने नहीं सोचना, अभी मैं जो काम कर रही हूँ पूरा फोकस, पूरी फाइव सेंसेस वो जो काम मैं कर रही हूँ उस काम में फोकस करूँ। तो जब ये हम कॉन्शियसली करना शुरू कर देते तो हमारे माइंड में जो है ना वो हैबिट बनती है, हमारे जो न्यूरॉन न्यू बनते, नए न्यूरॉन बनते हैं तो वो एक नया पैथवे बनता है, तो वो एक पूरी हैबिट बनती है। तो आहिस्ता आहिस्ता कुछ दिन लगेंगे और आहिस्ता आहिस्ता जब हम अपने ख़ुद को सेल्फ़ क्वेश्चन करके कि मैं अभी किस सिचुएशन में हूँ, अभी मैं future का क्यों सोच रही हूँ, अभी वो तो मेरे इख्तियार में नहीं है, अभी मैं आज बेस्ट करूँगी तो वही कल past बन जाएगा, तो आज बेस्ट करूँगी तो वही आगे आने वाले future में उस उसके लिए जो है ना वो बेस्ट होगा। तो आ, आई होप सो कि ये बहुत सी बीमारियों और बहुत से स्ट्रेस और बहुत से इश्यूज़ जो हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ ये हमारे present मोमेंट में लिव ना करने की वजह से। तो जितना हम present मोमेंट में सर्वाइव करेंगे, जितना हम present मोमेंट में रहेंगे, उतने ही हमारे जो स्ट्रेस हैं, जो एंग्जाइटी है, जो डिप्रेशन है, जो जो past के रिग्रेट, ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। तो शुरू शुरू में तो ज़रा दिमाग की आदत होती है, वो पॉपअप करता है, वो बार बार future की भी लेके आएगा और past की भी लेके आएगा। जब आहिस्ता आहिस्ता दिमाग को आदत हो जाएगी रेपिटेटिवली बार बार अपने आप को खुद सेल्फ जो है ना क्वेश्चन करके, सेल्फ डिनाई करके कि नहीं मैंने अभी नहीं सोचना, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता हैबिट बन जाएगी। I hope so मेरी छोटी सी ये टिप्स सबके लिए बहुत कारआमद होगी। और जिस जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब पे चैनल उसको सब्सक्राइब कर दें, फेसबुक पे जो है ना मुझे फॉलो करें। किसी को अगर कोई काउंसलिंग लेनी है, कोई किसी मैरिटल, किसी के बच्चों के किसी हवाले से भी कोई इशू है तो मुझे आप शिफाम पे भी, मरहम पे भी आप मुझे अप्रोच कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप है, मेरे यूट्यूब चैनल पे भी कमेंट कर सकते हैं। किसी को किसी बारे में कोई वीडियो कमेंट्स करना है, कोई किसी बारे में इंफॉर्मेशन के लिए मैंने वीडियो बनानी है तो ज़रूर बताइए, मैं आपको इस बारे में गाइड करूँगी। Thank you.